Hello students, welcome to my channel DN online academy. आप सभी का मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज जो वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये Kuntha नैराश्य frustration जिसे कहते हैं उसका ये परीक्षण का वीडियो है। और इस परीक्षण को तीन लोगों के द्वारा जो परीक्षण किया गया वो है राजेंद्र के अनुसार, सुरेंद्र नाथ दुबे के द्वारा और दीक्षित एवं श्रीवास्तव के द्वारा। तो आज इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और उम्मीद है आप लोगों के लिए वीडियो यूज़फुल होगा। साइकोलॉजी के कई प्रैक्टिकल होते हैं जिनका अलग अलग video according to B.Ed, BA, MA, M.Ed मैंने शेयर किया है। तो आज जो मैं वीडियो शेयर कर रही हूँ वो है Kuntha, जिसे नैराश्य बोलते हैं, इंग्लिश में frustration बोलते हैं, और ये हिंदी में वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। Kuntha, जिसका अर्थ होता है जब व्यक्ति अनेक प्रयास करने के बाद भी बाधाओं को दूर नहीं कर पाता है और लक्ष्य प्राप्त नहीं कर पाता है, वह दुखी हो जाता है और उसे एक प्रकार की अनुभूति होती है, इसे ही Kuntha कहते हैं। परिभाषा कोलेस्निक के अनुसार Kuntha उस आवश्यकता की पूर्ति या लक्ष्य की पूर्ति में अवरुद्ध होने से या असफल होने की भावना है जिसे व्यक्ति महत्वपूर्ण समझता है। फिर दूसरी परिभाषा जो है वो है गुड के अनुसार। गुड ने लिखा है कि Kuntha किसी इच्छा या आवश्यकता में बाधा पड़ने से उत्पन्न होने वाला संवेगात्मक तनाव है। Kuntha वह तीव्र मानसिक अनुभूति है जो व्यक्ति को असंतुष्ट या असफल होने पर होती है। तो ये हो गई Kuntha की परिभाषा या frustration की परिभाषा। Kuntha के कारण व्यक्तिगत कारण भय, शारीरिक कमी, हीनता, अशुकुलता आदि। भौतिक में अकाल, बाढ़, भूचाल आदि। आर्थिक प्रकार में धन संबंधी, सामाजिक प्रकार में जाति प्रथा, रीति रिवाज, कानून आदि। नैतिक अहिंसा, झूठ बोलना आदि। और असंगत आवश्यकताएं, विरोधी आवश्यकताएं, असंगत लक्ष्य जो न्याय संगत ना हो। फिर Kuntha में व्यवहार, व्यक्ति का व्यवहार जब वो कुंठित होता है, Kuntha की सिचुएशन में होता है, तो उसका व्यवहार कैसा हो जाता है। व्यक्ति आक्रमणकारी बन जाता है, वह आत्मसमर्पण कर देता है, एकांत मितव्ययी कुछ समय के लिए हो जाता है, किसी रोग से ग्रसित होने का विचार करता है। Kuntha के दुष्परिणाम, व्यक्ति का विकास अवरुद्ध हो जाता है, व्यक्ति समायोजन नहीं कर पाता है, असाधारण व्यक्ति का प्रकाशन, असामाजिकता की भावना का उदय हो जाता है।
मानसिक तनाव में वृद्धि होती है, मानसिक रुग्णता हो जाती है, आवात्मक दशा अस्थिर अवस्था में हो जाती है। फिर Kuntha के प्रकार, बाह्य Kuntha, आंतरिक Kuntha. यह उस समय होती है जब कोई बाहरी परेशानी व्यक्ति को अपना ध्येय प्राप्त करने से अवरुद्ध करती है, जैसे कानून, नियम आदि। ये बाह्य Kuntha है। आंतरिक Kuntha ये उस समय उत्पन्न होती है जब बाधा स्वयं व्यक्ति में होती है, जैसे भय, व्यक्तिगत कमियां आदि। फिर Kuntha मापन। Kuntha मापन जो है विदेश में जो हुआ वो है Kuntha की विभिन्न स्थितियों एवं प्रतिक्रियाओं का अध्ययन करने के लिए Kuntha मापन विदेश में। दूसरा पॉइंट है रोसार्स इंक ब्लॉट परीक्षण। विदेश में जो परीक्षण हुए ये उनके नाम है। प्रासंगात्मक बोध परीक्षण, शब्द साहचर्य, वाक्य आपूर्ति परीक्षण, रोजेनविंग के चित्र नैराश्य Kuntha अध्ययन आदि मानकीकृत साधनों का प्रयोग किया जा रहा है। सन 1944 में रोजेनविंग ने अध्ययन के वयस्क रूप का निर्माण किया। सन 1948 में रोजेनविंग ने नैराश्य अध्ययन के बालक रूप की रचना की। भारत में सन 1959 में पहली बार उदय पारिख व RS देवी ने नैराश्य मापन के क्षेत्र में प्रयास किया। उन्होंने रोजेनविंग के चित्र नैराश्य अध्ययन के बालकों के रूप का भारतीय स्थितियों एवं संदर्भों में अनुकूलन किया। फिर सन 1967 में रोजेनविंग के बालक रूप का भारतीय परिस्थितियों में अनुकूलन किया। सन 1972 में CM Sharma ने विद्यालय परिस्थितियों में नैराश्य मापने के लिए रोजेनविंग तकनीक पर आधारित एक चित्र नैराश्य परीक्षण की रचना की। सन 1987 में SN Dubey ने ग्रामीण अंचलों के लोगों के लिए नैराश्य अध्ययन हेतु चित्र परीक्षण की रचना की। सन 1989 में जयपुर के MK Goyal ने विद्यालय परिस्थितियों में Kuntha के प्रति अध्यापकों की प्रतिक्रियाओं का अध्ययन करने के लिए SSRFT teachers form का प्रकाशन किया। Kuntha मापन के क्षेत्र में अच्छे शाब्दिक मापकों का भी विकास हुआ। 1972 में NS Chauhan द्वारा, गोविंद तिवारी द्वारा, 1976 में VC Matthew, 1977 में दीपा मालवीय, 1987 में आभा रानी बिष्ट, 1987 में BM Dixit एवं DN Srivastava का नैराश्य के प्रति प्रतिक्रिया मापी RFS का स्थान प्रमुख है।
फिर परीक्षण में आ जाते हैं। सबसे पहला जो परीक्षण है वो रोजेनबिंग PFSTD वयस्क एवं बालक प्रारूप। नामकरण, इसे नियंत्रित प्रक्षेपी विधि भी कहा जाता है। प्रारूप दो तरीके का प्रारूप होता है। पहला बालकों के लिए 4 से 13 वर्ष के बच्चों के लिए 1948 में बनाया गया। द्वितीय वयस्कों के लिए इसका निर्माण 14 वर्ष से वयस्क अवस्था के लिए किया गया। इसे 1944 में बनाया। संपादन, यह व्यक्तिगत एवं सामूहिक दोनों ही रूपों में प्रशासित किया जा सकता है। उद्देश्य, इसके द्वारा भग्नाशय स्थिति से आक्रमणात्मक दशाओं में व्यक्ति की प्रतिक्रियाओं का नाप किया जाता है। परीक्षण वर्णन, इसके प्रत्येक रूप में 24 कार्टून या ड्राइंग के समान भग्नाशा स्थिति को प्रदर्शित करते हुए निहित है। चित्र में दो व्यक्ति दिखाए गए हैं। इसमें एक व्यक्ति दिखाया गया व्यक्ति की भग्नाशा के कारण के संबंध में कुछ पूछता, यहाँ प्रयोज्य को लिखने का निर्देश दिया जाता है, जिसे उस स्थिति में दूसरा व्यक्ति कहेंगे। इसमें अधिकांशतः चित्र जीवन में होने वाली दिन प्रतिदिन की परिस्थितियों से लिए गए हैं। परीक्षण के दोनों रूपों में भग्नाशा स्थितियों का अध्ययन अहम बाधा ईगो ब्लॉकिंग तथा नैतिक अहम बाधा सुपर ईगो ब्लॉकिंग के माध्यम से होता है। फलांक एवं मूल्यांक, इसमें फलांक हेतु व्यक्ति के प्रत्येक उत्तर का वर्गीकरण दो प्रकार से किया जाता है। प्रतिक्रिया प्रकार पहला है और दूसरा।
सो स्टूडेंट्स, ये था आज का वीडियो। उम्मीद है आप लोगों के लिए यूज़फुल होगा। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलता रहे। और वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। कमेंट करके आप मुझे बता सकते हैं अगर आपको किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए है तो मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको उस टॉपिक का वीडियो प्रोवाइड कर सकूँ। सो तब तक के लिए स्टूडेंट, मिलेंगे अगले वीडियो में। पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए।